इतनी मौजें हो रही हैं पिछले तीन चार दिन के अंदर कि आप सोचते हो कि अब तो बंद दो घंटे के लिए आप सो जाओ ना, आपको पता चलेगा विस्फोट हो गया है पीछे कुछ, मतलब खबरों का और लोगों की मौजों का इस तरह का विस्फोट हो गया है कि कई बार आप सोचते होगे कि ये जो कुछ हो रहा है क्या ये वास्तव में हो रहा है, मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा, is it is it a reality? मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, मैंने तीन चार बार अपने आप को चोटियां काट काट के देखी हैं, ये सच में हो रहा है। ये है असली bharat ek mauj। India का पैरोडी बन चुका है। मतलब जो कुछ हुआ है पिछले तीन चार दिनों के अंदर, उसके बाद तो मुझ जैसे आलसी आदमी को भी फिर से एपिसोड करने के लिए आना पड़ेगा कि भाई अब तो करना बनता है, क्योंकि मौज सच में ही हो रही है। जो देश में हो रहा है वो तो किसी से छुपा नहीं है, लेकिन पिछले दो तीन दिनों के अंदर पूरे कंट्री का जो रिएक्शन रहा, सिर्फ एक ट्वीट को लेके जो Rihanna नाम की एक सिंगर ने कर दिया था। भाई मैं तो अंग्रेजी गाने सुनता नहीं हूँ तो मुझे ज़्यादा पता भी नहीं है वो गाती क्या थी, लेकिन उन्होंने ट्वीट में सिर्फ ये बात लिखी हुई थी कि why are we not talking about this. तो पर india ने दिखाई दिया कि अब हम तेरे को दिखाते हैं कि बात करना कैसे होता है, अब हम बताते हैं तेरे को कि तू कह रही कि हम बात क्यों नहीं कर रहे उससे, ले सुन गाली, ले सुन थ्रेट, उसके जो एक्स बॉयफ्रेंड जिसने उस, उसको जो डोमेस्टिक वायलेंस उसको सब्जेक्ट किया था, जिसको कन्विक्ट भी किया गया, उसको भी हमने इन्वॉल्व कर दिया, उसको भी मेडल देने लग गया, उसको बोलने लगे हम मिस कर रहे हैं तेरे को। पूरी हमने अपनी असलियत दिखा दी और भारत का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। उसको छोड़ो, वो सत्रह अठारह साल की बच्ची Greta thunberg है, उसको भी लपेट लिया बीच में और उसको भी झूठा बोलने लग गए। और फिर ये टीवी के न्यूज चैनल आ गए सबके सब ये कह के कि भैया ये एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हो रही है।
There is a bigger international conspiracy against India. There are forces who want to malign India.
बोल तो दिया इन्होंने इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हो रही है, लेकिन प्रूफ क्या है आपके पास? किसी का Rihanna का ट्वीट इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी का प्रूफ है, है मतलब Greta thunberg का ट्वीट इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी का प्रूफ है। बड़े यार तगड़ी तुम्हारी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म है कि जो तुम इस चीज को प्रूफ बता रहे हो और बड़े बड़े तुम बना रहे हो कि सारा देश इकट्ठा हो गया है इसके खिलाफ। और फिर sudhir chaudhury ने, हमारे जो प्यारे sudhir chaudhury हैं बहुत मासूम से,
आजकल जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं उनकी जो हॉबी है वो हो गई है देशों को तोड़ना।
उन्होंने बोला कि देश के जो बड़े बड़े लोग हैं वो सब इकट्ठे आके उन्होंने ट्वीट किया, cricketers और फिल्म स्टार्स ने। पहली बात तो भाई वो तो बड़े लोग हैं, छोटे लोग बात कर रहे हैं यार। जो हिंदुस्तान में फार्मर्स की समस्या हो रही है ये छोटे लोगों की समस्या है, बड़े लोगों की जेबों से बाहर निकल के देखो हिंदुस्तान में छोटे लोग भी रहते हैं, ज़्यादातर छोटे लोग ही रहते हैं। जो cricketers और फिल्म स्टार्स की आप बात कर रहे हो, सडनली एक दिन कहीं से कोई खटका दबाओ और सब अपनी कुर्सी से स्लम्बर से खड़े हो गए और फटाफट सबने एक ही ट्वीट के वेरिएशन डाल डाल के कर दिया, AMICABLE है, सॉल्यूशन चाहिए। और कुछ में तो एक ही स्पेलिंग मिस्टेक थी, propaganda का propaganda लिखा तो उन्होंने हैशटैग वो भी चेंज नहीं किया, सबके सबने एक ही मार दिया। अचानक सबकी आंख खुली और आपने चला दिया कि पूरा देश इकट्ठा हो गया। ये दस पंद्रह क्रिकेटर और ये बॉलीवुड सेलिब्रिटी से पूरा देश है क्या?
इतना बड़ा देश है, इसमें आपको ये देश नजर आ रहे हैं और बाहर दो लोगों ने ट्वीट कर दिया, आपको लग रहा है इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हिंदुस्तान के खिलाफ। मेरे को ये बताओ भैया, ग्लोबल हंगर इंडेक्स, इंडेक्स में india सबसे नीचे, सबसे नीचे नहीं तो नीचे से ही नंबर आता है। प्रेस फ्रीडम में india बहुत नीचे, ह्यूमन राइट्स में india बहुत नीचे, सोशल डेवलपमेंट इंडेक्स में india बहुत नीचे, एजुकेशन के बजट कट गए हैं अभी तो इस बार के बजट में पता चल गया, और जो है माइनॉरिटी राइट्स में india सबसे नीचे है। ठीक है, आप ये बताओ कि दुनिया में ये कौन पागल लोग बैठे हुए हैं जो india के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी बना रहे हैं? क्या करना है इनको? मतलब ये बैठ के बच्चों से और Rihanna वगैरह से बुला बुलू के ट्वीट करवा रहे हैं कि india के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करो। भाई किस चीज के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी? क्या खतरा है india से लोगों को कि जो वो इतना अपना सारा काम छोड़ के 600 मिलियन डॉलर की मालकिन वो Rihanna वो सब छोड़ के, हाँ ये भी कह रहे थे कि भाई कांग्रेस ने इनको पैसे दिए, कांग्रेस ने पैसे दिए, कांग्रेस की प्रियंका गांधी तो बेचारी शीशा साफ कर रही थी, अभी उन्होंने वीडियो लगाया था, ये पैसे देंगे Rihanna को। और कांग्रेस भी मतलब अजीब है, प्रियंका गांधी ने शीशा साफ कर दिया, उसको फोटो ही लगा दी, देखो ये कितने महान है। ओ भाई हम भी अपनी गाड़ी का शीशा खुद ही साफ करते हैं, और हिंदुस्तान में जितने भी लोग हैं ना ज्यादातर वो खुद ही साफ करते हैं अगर रास्ते में कुछ आ जाता है तो। कोई ऐसा नहीं होता कि बैठ जाते हैं गाड़ी खड़ी करके कि कोई आएगा उसको हम पैसे देंगे वो शीशा साफ करेगा। ये लोग पैसा दे रहे हैं Rihanna को, Greta thunberg को इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी के तहत। भाई आप कुछ भी बोलते हो यार, मतलब कोई प्रूफ है आपके पास? प्रूफ आपके पास कुछ भी नहीं है। और, अ, मीनाक्षी लेखी जी का ये वीडियो देख लीजिए, इसमें ये क्या कह रही है।
There was a conspiracy hatched outside the country and we had no proof of it.
इस वीडियो में ये कह रही है कि ये global conspiracy थी जिसका हमारे पास कोई प्रूफ नहीं था। भाई ये कोई बात हुई, मैं जाके बोल दूं कि भैया जो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है वो मेरा रिश्तेदार है और मैं सर चढ़ जाऊं उसके सर पे कि मेरा रिश्तेदार है ये, कोई प्रूफ तो मांगेगा ना, बिना प्रूफ के मैं बोलने लग जाऊं। भाई आप, आप खुद ही कह रहे हो कि हमारे पास कोई प्रूफ नहीं था और फिर प्रूफ दे दिया Greta thunberg ने ये बोल के कि I stand with farmers, ये प्रूफ है, ये उसका एक ट्वीट है। पहले तो आप बोल रहे हो ये बच्ची है, इसको एनवायरनमेंट के बारे में कुछ पता ही नहीं है, फिर आप at the in the same breath आप ये भी कह रहे हो कि दुनिया में there are some elements who are nominating her for Nobel peace prize. मतलब एक, मतलब कुछ तो सेल्फ रिफ्लेक्शन रखो यार, एक ही स्टेटमेंट में आप बोल रहे हो कि वो बच्ची है उसको कुछ नहीं पता, और उसी स्टेटमेंट में आप ये कह रहे हो कि कुछ लोग उसको नोबेल पीस प्राइज के लिए कुछ एलिमेंट उसको, अ, जो है, अ, नॉमिनेट कर रहे हैं और नोबेल पीस प्राइज के गुणगान गा रहे हैं, आपको कितना बड़ा प्राइस है, अ, कितना बड़ा प्राइज है वो जो किसी को भी मिले। तो ये, ये जो इस तरह के टर्म्स है ना, सम एलिमेंट्स, कौन है ये सम एलिमेंट्स? मतलब पीरियोडिक टेबल में पाए जाते हैं क्या ये वो एलिमेंट्स हैं, या आपके इमेजिनेशन से रात को ख्वाब आया कि कुछ एलिमेंट्स आगे, फिर आप उसको आर्टिकुलेट नहीं कर पा रहे हो तो आपने उनको सम एलिमेंट्स ही बोल दिया। यार कुछ तो सबूत दो, कुछ तो बताओ। मैं मान गया इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हो रही है, मैं मान गया इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, और india जो है इतना, अ, हिल गया है इन दो ट्वीट से, इतना हिल गया है कि सोए हुए सेलिब्रिटी जाग गए हैं इस कॉन्स्पिरेसी के खिलाफ।
तो ये इसका कुछ तो प्रूफ होगा तुम्हारे पास यार, कोई तो दिखा दो यार। कहाँ आके एंकर आके कुछ भी बोल देता है न्यूज में कि सारी ताकतों के खिलाफ इकट्ठे हो गए। भाई क्यों? सबसे सबसे बड़ा लॉजिकल सवाल ये है कि अगर आपका आपके खिलाफ कुछ षड्यंत्र रचा जा रहा है विश्व में, तो दुनिया को क्या हासिल हो रहा है? इस बात से दुनिया को क्या हासिल हो रहा है? और अब ट्वीट देख लो जरा, ये bjp वालों ने इसके रेस्पॉन्स, पहली बात तो ये कि दो लोगों ने ट्वीट किया, सेल्फ गोल क्या कहते हैं वो ये हुआ है, हम चाह रहे थे कि दुनिया की अटेंशन इस मुद्दे से दूर रहे, लेकिन अपनी टीम पे गोल दे मारा। Rihanna कौन है यार, एक पॉप सिंगर है, हाँ बहुत बड़ी पॉप सिंगर है, उसने ट्वीट कर दिया भाई, उसके कितने मिलियन फॉलोवर है, twitter तो है ही है, लिख दिया उसने। ministry of external affairs उसका जवाब देने पे लग रही है। भाई हद होती है यार, आपने जिस चीज से अटेंशन हटानी थी आप उसी के ऊपर अटेंशन लेके आ गए। हमसे पूछ लेते यार, हम बता देते चुपचाप बैठ जाओ ताकि अटेंशन आपसे दूर रहे। आपने शोर ही मचा दिया, फिर और लोगों को भी उठा के आओ आओ शोर मचाओ शोर मचाओ शोर। अब वो बात ना ग्लोबल हो गई है, अब आप कुछ कर नहीं सकते इसके ऊपर। देखो bjp वालों के ट्वीट देखो, ये kapil mishra जी कह रहे पहले आंदोलन था मंडियों का, अब बन गया है डैश डैश डैश। ये क्या मेंटेलिटी है यार। ये जो है, जो इलेक्शन लड़ने वाला था ये भाई, लड़ा लड़ा भी था ये भाई, और ये ट्वीट कर रहा है। फिर इसने ये भी ट्वीट किया कि क्या अब mia khalifa आंदोलन भी खड़ा करेगी? ए, मतलब ये क्या लैंग्वेज है जो वो लोग जो लीडर कह, कहते हैं अपने आप को वो कर रहे हैं। लीडर का मतलब पता है क्या होता है? लीडर का मतलब होता है जो लीड करे, जो आपको आगे लेके जाए। ये लीडर हैं आपके जो इस तरह के औरतों के बारे में ट्वीट कर रहे हैं। एक तो इनसे ये बर्दाश्त नहीं होता कि दुनिया में कहीं पे भी किसी भी कोने में कोई भी औरत है जिसके पास थोड़ा सा दिमाग और पॉलिटिकल ओपिनियन है वो एक्सप्रेस कर रही है, उनसे ये बर्दाश्त नहीं होता है बिल्कुल भी। और उन्होंने अपना दिखा दिया कि हम हमारी असलियत औरतों के बारे में क्या है। अगर हम बाहर इतनी दूर रहने वाली औरतों को ये थ्रेट दे रहे हैं, कुछ जर्नलिस्ट ने तो यहां तक लिखा है कि जब आईसिस को वो कवर कर रहे थे और आईसिस को एक्सपोज कर रही थी वो औरतें, उनको तब इतनी गंदी गंदी गालियां, रेप थ्रेट, डेथ थ्रेट नहीं मिली जितनी कि अब हिंदुस्तान से मिल रही हैं। ये होता है विश्वगुरु, ये होता है जिसमें हम दुनिया में नाम रोशन करेंगे। आपने इंश्योर कर दिया कि अब जहां जहां दुनिया में कहीं हिंदुस्तानी जाएगा ना, उसको लोग ऐसे देखेंगे अरे अरे ये क्या गया, ये उस कंट्री से आ रहे हैं जहां पे इनके बारे में सिर्फ ये कहने पे कि why are we not talking about it, death threat, rape threat, rape threat, slut shaming और डोमेस्टिक वायलेंस की धमकियां मिलती हैं। ये आप हिंदुस्तान की इमेज बाहर पहुंचा रहे हैं। और लोगों ने बड़े बड़े ट्वीट किए हैं, cricketers के तो आपने देख ही लिए हैं जिन्होंने कभी किसी बात पे कुछ नहीं बोला, ठीक है। ये सचिन तेंदुलकर ने आके ट्वीट किया है, मुंबई, सचिन तेंदुलकर मुंबई इंडियंस का एम्प्लॉई है। मुंबई इंडियंस किसकी टीम है? हैं अंबानी की। तो सचिन तेंदुलकर कैसे बोल देगा फार्मर्स के सपोर्ट में? और वैसे भी उस भाई ने तो पहले कभी बोला ही नहीं है। अनिल कुंबले भी आ गए और नाना प्रकार के रोहित शर्मा और क्या कहते हैं सुरेश रैना और इन सब ने बोलना शुरू कर दिया। कुछ cricketers ने अच्छे भी ट्वीट किए, जैसे मनोज तिवारी ने बोला कि मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी कठपुतलियों का गेम नहीं देखा था, आज पैंतीस साल लगे लेकिन मैंने फाइनली देख लिया कठपुतलियाँ होती क्या हैं। इन लोगों में भी स्पाइन है, इन लोगों में भी ज़मीर है। आपने करोड़ों अरबों रुपए कमा रखे हैं मिस्टर तेंदुलकर, आपके दो बच्चे हैं खाली, कितना पैसा चाहिए होगा आपको, क्या बिगड़ जाएगा आपका? या फिर आपकी भी कोई ऐसी नब्ज है जो सरकार के पास है जिसे वो दबा रही है, जिसके डर के चलते आपने ये लिख दिया। अब आ जाते हैं बॉलीवुड के ऊपर। करण जौहर, अजय देवगन, अक्षय कुमार, इनकी पॉलिटिकल ओपिनियन हम सुनेंगे। और sudhir chaudhury बोल रहे बड़े बड़े लोग ट्वीट कर रहे हैं, ये बड़े क्यों हैं? बड़े किस बात के लिए बड़े हैं? किसको ऐसा काम किया इन्होंने, किसी का उत्थान किया है, देश के हित में इन्होंने क्या किया है? cricketers ने क्रिकेट खेली है और एक्टर्स ने फिल्में बनाई हैं जिसमें मतलब अक्षय कुमार पंद्रह पंद्रह बंदों को एक ही घूंसों से उड़ा देता है, जो कि फिक्शन है। कर सकता है क्या? कितने भी आपने जूडो कराटे सीख रखे हो। और वैसे मैंने सुना है तो खुद को कैनेडियन है, चलो ठीक है, लेकिन हम, हम इनकी जैसा छोटा दिमाग नहीं रखते हैं। एक और चीज इन्होंने लगानी शुरू कर दी कि भाई ये india का इंटरनल मैटर है, इसमें कोई दखलंदाजी ना दे। अभी कुछ दिन पहले तक तो प्राइम मिनिस्टर साहब भी ट्वीट करते कैपिटल हिल में जो हुआ वो नहीं होना चाहिए। म्यांमार में अभी अभी पिछले हफ्ते कू हुआ है, उसमें भी ट्वीट हो गया कि भाई डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी फलाना ढीम का। दुनिया भर में जहां कुछ होता है हमारी तरफ से वो संवेदना जाती है, तो ये उनके इंटरनल मैटर में नहीं घुस रहे, घुस रहे हम हैं मतलब। और ये वो कंट्री है जहां पे इस बात पे लोगों पे मुकदमे चल रहे हैं, इस बात पे लोग अरेस्ट हो रहे हैं कि अपनी मर्जी से शादी क्यों कर रहे हैं, अपनी मर्जी से खाना क्यों खा रहे हैं, अपनी मर्जी से जो है कहाँ घर ले रहे हैं, हैं? मतलब ये उनका इंटरनल मैटर नहीं है। अखलाक के फ्रिज में जो मीट रखा हुआ था क्या वो उसका इंटरनल मैटर नहीं था? तो तब तो आप सब जाके उसको पीटने पहुंच गए वहां पर, उसको, उसको कत्ल भी कर दिया। हम किससे शादी कर रहे हैं इस पे भी आपने कानून बना, बनाने शुरू कर दिए कि आप इससे नहीं कर सकते, हमारा कोई इंटरनल मैटर नहीं है। और जब आप दूसरों के घर में जा जाके वो घुसते हो और बोलते हो, वो उनका इंटरनल मैटर नहीं है। तो ये वाला लॉजिक तो देना बंद करो। कम से कम अगर आपको देश को डिफेंड करना है, सभ्य तरीका ये होता, जब उसने बोला इसके बारे में बात करो तो बोलते हैं हाँ जी बात कर रहे हैं हम और फार्मर्स आपस में बात कर रहे हैं, thank you so much, लेकिन हमारी अटेंशन है इसके ऊपर। आप तो उसको रेप थ्रेट दे रहे हो, उसको रेशियल अब्यूज दे रहे हो, और बच्ची है सत्रह अठारह साल की, ऐसे कंट्री में कौन सी सत्रह अठारह साल की बच्ची पॉलिटिकल ओपिनियन रख के उसको बाहर बोलने की हिम्मत करेगी, जहां पे इतनी दूर बैठी हुई बच्ची को आप गाली बक रहे हो? कौन सा हिंदुस्तान का नाम इसमें रोशन हो रहा है? आपको लग रहा है मैं गुस्सा हो रहा हूं, मैं गुस्सा नहीं हो रहा, मैं सोच रहा हूं कि ये india जो है ना अब एक पैरोडी अकाउंट बन चुका है।
जब चौरासी के दंगे हुए, इनमें से किसी ने ट्वीट किया? हो सकता है उनका जन्म नहीं हुआ हो, मगर इनके जो इकोसिस्टम के लोग हैं, इनमें से किसी ने ट्वीट किया? किसी ने ट्वीट नहीं किया।
और फिर आई सीन में यूनाइटेड हिंदू फ्रंट नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन, जिन्होंने mia khalifa के पुतले पोस्टर जलाए और उनके लिए एक मैसेज भेजा, क्योंकि अंग्रेजी में, क्योंकि mia khalifa को तो हिंदी आती नहीं है, तो अंग्रेजी में लिखा mia khalifa regain कॉन्शियसनेस।
या बीमार नहीं थी Mia Khalifa, Hindu United Front उसको कह रही थी कि Mia Khalifa जरा होश में आओ, इसलिए उन्होंने बोला रीगेन कॉन्शियसनेस। तो भैया अब सब जब हिंदू यूनाइटेड फ्रंट आ गई है, cricketers यूनाइट होने को कह रहे हैं, और जो है क्या कहते हैं फिल्म स्टार यूनाइट होने को कह रहे हैं, global conspiracy जो हमारे खिलाफ हो रही है उसके खिलाफ सब लोग यूनाइट हो जाओ। ये अब यार अब क्यों कर रहे हो ये, अब तो थोड़ा और टाइम वेस्ट नहीं कर रहे। ऑलरेडी एक स्टैचू ऑफ यूनिटी जब हमारे यहाँ बन गया था उसके बाद तो हमें यूनाइट हो ही जाना चाहिए था, अब दोबारा क्यों जरूरत पड़ रही है? अगर हर साल जब मैं हर क्राइसिस में हमारे बड़े लोगों को अकॉर्डिंग टू sudhir chaudhury ये ट्वीट करना पड़ेगा time to unite, time to unite, time to unite, तो यूनाइट तो ये स्टैचू ऑफ यूनिटी इतना पहले क्यों बना दिया यार? इतने बीस हजार करोड़ उस पर खर्च कर दिए। बेटर होता कि दो दो जो है हजार करोड़ एक बार में खर्च करके छोटे छोटे स्टैचू बनाते रहते हर साल। तो जब जब ऐसा क्राइसिस आता है, जब global forces, global conspiracy, some elements जो india के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रहे होते हैं, और जब हमें ये करना पड़ता कि भैया यूनाइट होना है, एक दो हजार का स्टैचू लगा दिया, हो गया यूनाइट।
Now the entire premise of this was an innocent, natural, complacent farmer movement. I think now this fact is getting demolished.
इतनी मौजें हो रही हैं पिछले तीन चार दिन के अंदर कि आप सोचते हो कि अब तो बस दो घंटे के लिए आप सो जाओ ना, आपको पता चलेगा विस्फोट हो गया है पीछे कुछ, मतलब खबरों का और लोगों की मौजों का इस तरह का विस्फोट हो गया है कि कई बार आप सोचते होगे कि ये जो कुछ हो रहा है क्या ये वास्तव में हो रहा है, मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा, is it is it a reality? मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, मैंने तीन चार बार अपने आप को चोटियां काट काट के देखी हैं, ये सच में हो रहा है। ये है असली bharat ek mauj.
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए bharat ek mauj. रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया मोदी मेल,
चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल, मजे में फिर भी ले चटकारे bharat ek mauj. अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस, महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिमर अकबर मांगे जान के भिक्षा रोज, अरे काठ के उल्लू बन गए राजा bharat ek mauj.
अरे मन की बात करे हर संडे बिना किसी के रोक।
आम नागरिक कुछ भी बोले,
लो आ गई
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ, पर कावड़ियों पे फूल की चादर Bharat ek mauj. अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj, अरे Bharat ek mauj.
अरे मौज, अरे।